अब आप इसका कलर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है, दिखने में खूबसूरत और कलरफुल।
खजूर
का ये अचार इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि आपको एक बार ट्राई करना तो बनता है। अब आप देख सकते हैं हमारा अचार कितना ज़्यादा टेस्टी बना है, ये देखिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका foodzlife में।
ये अचार।
खजूर का अचार बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप के करीब खजूर लिए हैं और इन खजूरों के अंदर बीज नहीं है। अगर खजूर आप बीज वाले लेकर आते हैं तो आप उनके बीज ज़रूर रिमूव कर दें, क्योंकि बीज के साथ अचार अच्छा नहीं लगता। बाज़ार में खजूर कई तरीके के आते हैं, बीज वाले भी आते हैं और बिना बीज के भी। आप इन्हें ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं, अगर आप हमसे बोलेंगे तो हम आपको लिंक अवेलेबल करा देंगे। तो इस तरीके का आपको कुछ खजूर चाहिए, अंदर से बिल्कुल साफ़ सुथरा और बाहर से भी आप इसकी स्किन देख सकते हैं, एकदम क्लीन है। अब हम क्या करेंगे, इन खजूर के छोटे टुकड़े कर लेंगे। आप इन्हें साबुत भी रख सकते हैं अचार के अंदर, लेकिन अगर आप इनके छोटे टुकड़े करेंगे तो इनके अंदर मसाले अच्छे से जा पाएंगे और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटे लगेंगे। खजूर को छोटे टुकड़ों में तोड़कर हमने तैयार कर लिया है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ, अचार बनाना शुरू करते हैं। एक मिक्सिंग बोल में एक चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच काला नमक और इसके साथ ही एक बड़ा चम्मच भुना हुआ धनिया, जीरा और लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, जिसमें धनिया की मात्रा जीरा से जस्ट डबल होती है और इन्हें हमने तवे पे भून लिया है। उसके बाद कोर्सली ग्राइंड किया। इस मसाले को आप ज़रूर ऐड कीजिए, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब अचार में एक अच्छा सा कलर देने के लिए सवा चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। एक चम्मच हम भुनी हुई सौंफ का पाउडर ऐड करेंगे। तवे पे भून लीजिए, उसके बाद कोर्सली ग्राइंड कीजिए। आधी छोटी चम्मच से कम निजला सीड्स यानी कि मंगरेल, जिसे हम कलौंजी भी बोलते हैं, ये ऐड करेंगे। अचार के अंदर स्वीट सा फ्लेवर देने के लिए हम इसमें ढाई छोटे चम्मच शुगर ऐड करेंगे। शुगर आप अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन इसे ऐड करने से टेस्ट अच्छा आएगा। तीन बड़े नींबू का रस ऐड कर लेंगे, इससे अचार हमारा चटपटा बनेगा। इससे जो हमने शुगर ऐड की है वो थोड़ी सी डाइल्यूट हो जाएगी और साथ ही साथ हमारा अचार प्रिजर्व रहेगा। तो इसे ऐड करने से हमारे अचार में एक चटपटा सा टेंगी सा फ्लेवर आएगा। अब हम मसालों को नींबू के रस के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। चीनी अपने आप मेल्ट हो जाएगी, इसे कुक करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। सभी मसालों की एक ग्रेवी सी तैयार हो गई है। अब आप इसका कलर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है, दिखने में खूबसूरत और कलरफुल। तो अब हम इसके अंदर मिला देंगे dates यानी कि खजूर। खजूर का ये अचार इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि आपको एक बार ट्राई करना तो बनता है। अगर आप व्रत में ये अचार खाना चाहते हैं तो आप इसमें सेंधा नमक ऐड कीजिए, साथ में ऐड कीजिए भुना हुआ जीरा पाउडर और नींबू का रस, जिससे आपका अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो इसे हम कर लेंगे मिक्स। अब आप देख सकते हैं हमारा अचार कितना ज़्यादा टेस्टी बना है। ये देखिए, ये अचार तीन से चार दिनों में सॉफ्ट हो जाएगा और इसे आप एंजॉय कर सकते हैं तीन से चार दिनों के बाद। अब हम अचार स्टोर कैसे करेंगे, कोई कांच का स्टरलाइज कंटेनर ले लीजिए, साफ़ सुथरा सूखा होना चाहिए ताकि अचार में किसी तरीके की फंगस ना लगे। वैसे तो इसमें लेमन जूस पड़ा हुआ है, फंगस लगने का सवाल ही नहीं उठता, लेकिन अगर आपको डाउट है तो आप इसमें लेमन जूस और ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसे थोड़ा सा प्रेस करते हुए भर लेंगे।
और अगर आप और भी अचार खाने के शौकीन हैं, काफ़ी सारी वैरायटीज़ हमारे चैनल पे है, या फिर अगर आप फेसबुक पेज पे हमारा ये वीडियो देख रहे हैं तो फेसबुक पेज पे भी pickle एपिसोड्स हैं, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। काफ़ी सारी pickles की वैरायटीज़ मिल जाएंगी। आप उन्हें ट्राई कीजिए, बनाइए और एंजॉय कीजिए। तो ये हमारा dates pickle हो चुका है रेडी, तैयार हो चुका है। इसे आप एंजॉय कीजिए कभी भी ब्रेकफास्ट के साथ, स्नैक्स के साथ, या फिर आप इसे यूं ही खा सकते हैं एक कैंडी की तरह। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटा बना है। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक दीजिएगा और शेयर कीजिएगा इसे अपने दोस्तों के साथ। मिलेंगे किसी ऐसे ही नए वीडियो के साथ। Till then bye and take care. Thank you for watching. Have a great day.